हेलो दोस्तों, आज हम आपको घुटनों और कमर की दर्द से छुटकर दिलाने के लिए कुछ गरिल उपायों के बारे में बताएंगे आज कल घुटनों और कमर की दर्द की समश्या काफी आम हो गई है यह समश्या के ओल बड़े बुड़ों को नहीं बलकि युवाओ को भी होती है अगर इस समश्या का सेमय परिलाज ना किया जाए तो यह काफी खतरना करूप ले सकती है तो चलिए घुटनों और कमर की दर्द को रहात दिलाने के लिए कुछ गरिलो उपायों के बारे में जानते है सबसे पहले आप ठंडे पानी से सिकाई करे ठंडे पानी की पटियों से घुटनों की और कमर की सिकाई करे इससे रक्त को सिकाई यानि बल्ड वेसल्स सिकूड जाती है और परभाविश्थी से पर बल्ड फोलो कम हो जाता है ऐसा करने से दर्द कम हो जाता है और सूजन भी कम हो जाती है आप ठंडे पानी की पटियों और रखने के अलावा बर्फ के टुकडों का इस्तिमाल कर सकते हैं आप एक कपड़े में बर्फ के कुछ टुकड़े लपेट कर और जहां पर दर्द है वहाँ पर अच्छे से सिकाई करें और अगला उपाय है अदरक का जूस गुटनों और कमर के दर्द में अदरक काफी लाबकारी होती है अदरक में जिंजरोल होता है जो जोडों के दर्द के अलावा मासपेशियों में खिचाव को भी कम करने में मदद करता है रोजाना अदरक का जूस पीने से दर्द में निजात मिल जाती है आप कुछ अधरक के टुकडों में पानी डाल कर उसे ग्राइंडर में पीछ ले और फिर उसे चान कर उसके जूस को एक गिलास में भर ले उसमें एक निम्बो और आदा चम्मस सैद मिलाकर इसे पी ले इसमें अंटी इंफ्लेमेंटरी प्रोपर्टीज होती है जो दर्द के अलावा सुजन को भी कम करता है इसके अलावा यह यूरी कैसिड को भी रेगुलेट करने में मदद करता है जो कि जोडों के दर्द गाम क्या कारण होता है अगर इसके अलावा अगर आपको कमर और घुटनों में दर्द है तो कुछ बातों का जरूर द्यान रखें किसी भी तरह कि कठी नेक से साइज ना करे और ज्यादा आराम भी ना करे ज्यादा आराम करने से मास पेसिया कमजोर हो जाती है जिसे जोड़ों का दर्दगं भी रूप ले लेता है और ज़्यादा तली भुनी चीजें ना खाई और जंक फूड़ से दूरी रखें और दूद साबुत आनाज और सब्जियां भरपूर मातरा में खाई और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पियें तरल पदार्थों का सेवन अधिकरे पूरिस्ट गरेलू उपाय के साथ आव अपना डाक्टर इलाज जरूर करवाएं धन्यवाद